हलो एब्रीवन, गूड इबनिंग, कैसे हैं आप सब, I hope सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ और आज मेरे गाउं में लगा है मार्केट और हम लोग जा रहे हैं मार्केट और मैं आप लोग को टीले की बात कर रही थी ना तो टीले के पास हम लोग पहुच गए तो म आगी चलते हैं फिर दिखाती हूं मैं सामने से तो चले तो हम लोग पैदल पैदल जा रहे हैं मार्केट और काफी हर्याली है आप लोग को पता है मेरे गाउं में वैसे तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा सब्सक्राइब बटन के ब बहुत सारे जाड़ी है यहां पर पेड़ है इमली का यहां पर पूल और बहुत सारा नहीं बहुत सारे लोग जा रहे हैं हम लोग तो और कैसे आप सब आसा करते हैं सब अच्छे होंगे भले चंगे होंगे ठंड का मजा ले रहे होंगे और वाकई हम लोग पहुच गया है महां पर जहां मैं दिखाना चाहती थी आप लोग को तो यह रहा वोप पीला बैक कैमरा से में दिखाऊंगी एक दम पास में रहा मंदिर उतना अच्छे से न नहीं है मंदिर लेकिन हां काफी अच्छा है यहां पर आने के बाद ऐसा लगेगा कि आप लोग जाने का मानी नहीं करेगा यहां पर आने के बाद एक दम दिल खुस हो जाएगा यह देखिए और मैं बैक कैमरा से दिखा रही हूं आप लोग को और हम लोग चौल रहे हैं यह रहा देखिए आप लोग काफी अच्छा है यह सामने से है तो पत्थल दूर से दिखाई देता है यहां से आप थोड़ा बहुत दिखाई दे रहा होगा, ब्लैक ब्लैक दिख रहा होगा, बीच बीच में वो बड़े बड़े पत्थल है, तो चलिए आगे दिखाती हुमें, और काफी अच्छा हर्याली है, यहाँ पे आप लोग अगर आते हैं, यहाँ पे देख के मज़ा लीजी, अगर आते हैं, तो दिल खूस हो जाएगा आप लोग का, तो थोड़ा साना, कभी-कभी लाइट के वज़े से, अच्छे से नहीं दिख पाता है, लेकिन हाँ, है बहुत अच्छा, यह रहा, बहुत ही अच्छा भीव है, यहाँ का, तो मैं यहाँ देखाने के लिए, आप लोग क देती हूँ आप लोग को, आप लोग भी देखिए, इंच्वाए करिए, प्राकृतिक प्रेमियों के लिए, यहाँ पे बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है मेरा गाँ, तो आप लोग देखिए, मज़ा लीजिए, और वीडियो कैसा लग रहा है, जरूर बताईए लाइक से अच्छा जर्णर ये प्राइट, ने सब्सक्राइब करके लिएगा थीया और ये देखिए वही ? सारे पेड्ल लगे हुए हैं तो पता नहीं चलता है, सामने से बहुत शारे पथल है, यहाँ पे बहुत लोग गूमने को भी आते हैं, लेकिन फोड़ा से अंदर है ना तो उतने जादे तो नहीं लेकिन आते हैं असा नहीं है और सामने पे बास कना सरी है तो वहां भी काफी खुब सूरत ना जा रहा है तो आगे चलते हैं चलिए उसके बाद में मिलते हैं मार्केट पहुचने वाले हैं थोड़ा सा दूर में ही है तो हम लोग पैदल जा रहे हैं और चलिए आप जो मैं आप लोग को अपने गाओं की मार्केट दिखाऊंगी यहां कैसा है लोकल मार्केट लगता नहीं है वैसे लोकडाउन जब से लगा था तब से मार्केट नहीं लग रहा था फिलाल पे आज फर्स्ट डे सेकंड सप्ता में लगा था साय तक थोड़ा बहुत तो यहां वैसे बहुत सारे चीज़ें नहीं मिलेंगी बस आप लोग को सबजीयां देखने को मिलेंगी तो वह मैं सेयर करूंगे आगे तो चलिए थोड़ी देर बाद आप लोग से मिलती हूं मैं वीडियो पर बने रहिएगा आगे भी गेरा बास का नर्शरी और मैं ये दूपा प्रेवाइस बर कर रहे हूं तो ऐसे है कि बहुत बढ़ा शित्रफे लगा हुआ है और काफी हर्याली है काफी हर्याली है यहां पर बहुत ही ज्यादा हर्याली है पार्वा तो नहीं है लेकिन रूप जाएगा कागरिंग के लिए तो कफी अच्छा ना बीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक से Im Subscribe करिएगा और आगे चलते हैं मार्केट पहुचंब आले हैं नर्सरी पार्क करेंगे उसके बाद में मार्केट आ जाएगा तो हम लोग मार्केट पहुच गए हैं और मेरी सिस्टर ना कुछ लेना था उसको तो उसके लिए हम लोग थोड़ा बहुत कुछ ले लेते हैं उसके बाद में चलेंगे सब जूपची लेके सचे तो एक दम गाउं का मार्केट ऐसा यह लगता है और यहां जादा कुछ नहीं मिल लेना था तो वही हम लोग देख रहे थे छोटे-छोटे यह लेना था मैं भी सोची लेकिन मैं लिए उसके लिए हम लोग एक लिये हैं वहीं टेन रुपीज का मतब कि गाउं में सस्ता ही मिलता है और अ पर लेटी लेकिन उत्रा ठीक नहीं रहता है और यह सब्जी हम पाने लाते हैं तो वहां से ले लेंगे टमाटर लिए उसके बाद में हम लोग मूली भाजी ले लिए लिए बैगन लिए फिर हम लोग के साची बस बहुत जादा नहीं तो फिर प्याज कि यह दिखे मेरी सिस्टर ना टमाटर चाट रही है उसको सब्याज जबाता है कासा लगा वीडियो जरूर बताइएगा बाइ